Friend, good morning and welcome to StudyGram portal. इस वीडियो में हम लोग उत्तराखंड पीसीएस प्री का जो एग्जाम आज हुआ है उसका जीएस पेपर फर्स्ट देखेंगे, क्योंकि इसमें जीएस पेपर फर्स्ट का ही मार्क्स जोड़ा, जोड़ा जाता है। जो सीसैट होता है सेकंड पेपर, वह क्वालिफाइंग नेचर का होता है। तो इसमें कुल डेढ़ सौ प्रश्न दिए गए हैं और इसमें वन फोर्थ का नेगेटिव मार्किंग था। तो आइए हम लोग देखते हैं पूरा question paper यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन और उसके आंसर भी हम देखते हुए चलेंगे, यानी answer key भी हम देख लेंगे इसी के साथ में। और मुझे तीन क्वेश्चन ऐसे मिले हैं जिसका आंसर एग्जैक्ट नहीं मिला है, तो अगर आपको उसका आंसर मिला होगा तो आप कमेंट में बताइएगा। और इसमें जो मैं आंसर बता रहा हूँ अगर उसमें भी कहीं गलती हो या कहीं आ, कमी हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और साथ साथ अगर आप सोर्स भी बता देंगे तो मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि मेरा मानना है कि जो लोग बीपीएससी देने जा रहे हैं या सीडीपीओ का एग्जाम देने जा रहे हैं या ukpsc का एग्जाम देंगे उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और मिनिमम दो क्वेश्चन इस question paper से आएंगे ही आएंगे, तो किसी भी क्वेश्चन का गलत उत्तर नहीं होना चाहिए, चाहे मैं, मैं, मैं बताऊं या कोई और बताए। वैसे मैंने जहां तक लगाया हुआ वो ज़्यादातर खुद सही है, और जो गलत है या जो सस्पिशियस है उसका मैं बता दूंगा क्वेश्चन के साथ में। तो आइए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की निम्न में से किस अनुसूची में दल बदल विरोधी अधिनियम का प्रावधान मौजूद है? तो इसका उत्तर है दसवीं अनुसूची। दूसरा है, लोक लेखा समिति के लिए लोकसभा से कितने सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं? तो लोकसभा से पंद्रह सदस्य और राज्यसभा से सात सदस्य। पीएसी में यानी पब्लिक अकाउंट कमेटी में कुल बाईस सदस्य होते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, कांग्रेस के द्वारा भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य की घोषणा किस अधिवेशन में की गई थी? तो यह लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी, जिसमें जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। और भारत की संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रगान जो है जनगण मन का हिंदी प्रारूप को अपनाया गया था। तो इसका उत्तर है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को यह अंतिम सेशन था कि जबकि सभी सदस्यों ने इस पर साइन किए थे और साइन करने के बाद इन लोगों ने सभी ने रिजाइन कर दिया था और इसके बाद हमारी सरकार बनी थी। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्न में से भारत के मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर है डी, न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा। सिक्स क्वेश्चन, नवसृजित केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के प्रथम उपराज्यपाल निम्न में से कौन थे? तो इसका उत्तर है बी, गिरीश चंद्र मुर्मू जी। गिरीश चंद्र मुर्मू जी पहले उपराज्यपाल थे और इनको बाद में सीएजी भी बनाया। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस तीनों सेवाओं की तीनों सेनाओं की सेवाओं के विषय में किसके सैन्य सलाहकार हैं? तो यह है भारत के रक्षा मंत्री के, न कि भारत के राष्ट्रपति के, क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ सैन्य सलाह देते हैं, कोई फैसला नहीं ले सकते हैं। फैसला तो राष्ट्रपति ही लेता है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ के अंतर्गत आता है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी। नाइन्थ क्वेश्चन, संपत्ति का अधिकार निम्न में से कौन सी श्रेणी में सम्मिलित है? तो जो संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था जो कि इकतीस ए में था और अब इसको कानूनी अधिकार या विधिक अधिकार कर दिया गया है, जो अनुच्छेद 300 ए में डाल दिया गया है। निम्न में से कौन क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करता है? तो भारत के गृह मंत्री यानी होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ये क्षेत्रीय परिषद यानी रीजनल काउंसिल के अध्यक्षता करते हैं। यदि किसी महापंचायत को भंग कर, यदि किसी पंचायत को भंग कर दिया जाता है तो उसके चुनाव कितने माह के भीतर हो जाने चाहिए? तो छह माह के भीतर किसी पंचायत को भंग करने के बाद उसके चुनाव हो जाने चाहिए। यह पंचायती राज व्यवस्था से क्वेश्चन है। भारत में सार्क शिखर सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो भारत में सर्वप्रथम सार्क शिखर सम्मेलन 1986 में बंगलौर में आयोजित किया गया था और पहला सार्क शिखर सम्मेलन ढाका में 1985 में आयोजित किया गया था। थर्टीएथ को तेरहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संवैधानिक संशोधन भारत में पिछड़ी जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग के गठन से संबंधित है? तो एक सौ दोवां यानी हंड्रेड सेकेंड जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है, इससे पिछड़ी जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन होता है। राज्य विधान परिषद के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो यह छह वर्ष होता है और राज्यसभा का, राज्यसभा के सदस्य का भी कार्यकाल छह वर्ष ही होता है। भारत के द्वारा पहले प्रयोग नहीं यानी नो फर्स्ट यूज या न्यूक्लियर नीति की अपनाते समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो यह थे अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि हम अपने परमाणु बम यानी परमाणु हथियारों का सबसे पहले उपयोग नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई पहले करेगा तो उसका जवाब हम निश्चित रूप से देंगे। सोलहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित तिथियों में से किस दिन भारत में नागरिक सेवाएं दिवस यानी सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है? तो अप्रैल महीने में एग्जाम हुआ है और अप्रैल महीने का ही यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको बहुत इजीली हम आंसर दे सकते थे। 21 अप्रैल को सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है। केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो केंद्रीय सूचना आयोग यानी सीआईसी की स्थापना 2005 में हुई थी और इसी साल आरटीआई भी आया था, राइट टू इंफॉर्मेशन, और इसी के साथ साथ सीआईसी की स्थापना हो गई थी। वायु संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम वर्ष 1981 में बना था। सूची को यहाँ राज्यसभा की सीटें किस राज्य के लिए कितनी हैं उसको हमें मिलाना था, तो झारखंड में कुल चार सीटें हैं, उत्तराखंड में तीन सीटें हैं, छत्तीसगढ़ के लिए पांच सीटें दी गई, पंजाब को सात सीटें। इस तरह से मिलाने पे हमारा डी ऑप्शन बनता है। निम्न में से किसे संसद की कार्रवाइयों में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है? तो भारत के महान्यायवादी यानी अटार्नी जनरल ऑफ इंडिया, जो कि अनुच्छेद 76 में आते हैं, इनको संसद की कार्रवाई में भाग लेने का अधिकार है, जो कि अनुच्छेद 88 के अंतर्गत आता है, लेकिन ये वोट नहीं कर सकते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन, उत्तरांचल नाम परिवर्तन अधिनियम निम्नांकित में से किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो यह 2006 में आया था। उत्तराखंड राज्य निगम निम्न में से किस तिथि को अस्तित्व में आया? तो यह 9 नवंबर 2000 को।
निम्न में से त्रिवेंद्र सिंह रावत वह मुख्यमंत्री थे जिन्होंने विधानसभा में गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की थी। और औपनिवेशिक कुमाऊं और गढ़वाल के निम्नांकित में से किस कमिश्नर ने राजस्व पुलिस प्रणाली का प्रारंभ किया था? तो sir Henry Ramsay. Henry Ramsay ने राजस्व पुलिस प्रणाली का प्रारंभ औपनिवेशिक कुमाऊं गढ़वाल में शुरू किया था। उत्तराखंड के कुल पांच लोकसभा सांसद निर्वाचित होते हैं। अभी इससे पहले राज्यसभा भी पूछ लिया है और यहाँ लोकसभा का पूछ लिया है, तो कुल सीट लोकसभा और राज्यसभा में कुल पांच होते हैं, और राज्यसभा में तीन, लोकसभा में पांच। टोबिन टैक्स किस पे लगाया जाता है? टोबिन टैक्स बेसिकली विदेशी कंट्री के द्वारा लगाया जाता है। यह विदेशी विनिमय लेन देन पे, यानी जो एक्सचेंज होता है, फॉरेन एक्सचेंज होता है, इस पे टोबिन टैक्स लगाया जाता है। भारत में कृषि उत्पादों के बाजार पर कौन विनियमित करता है? तो मेरे हिसाब से इसका उत्तर राज्यों द्वारा अधिनियमित कृषि उत्पाद विपणन समिति अधिनियम, जो एपीएमसी है वो कंट्रोल करती है, लेकिन इसका आंसर चेंज हो सकता है, हो सकता है पहला भी हो तो सॉरी सी हो, इसका मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता हूँ, तो बी या सी में से कोई होगा, वैसे मोस्ट प्रोबेबली बी ही होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन राष्ट्रीय विकास परिषद से संबंधित सही नहीं है? तो इससे यह कह रहा सही नहीं है। इसके अंतर्गत सभी राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं, सही बात है, होते हैं। ये गैर संवैधानिक निकाय है, सही है, ये संवैधानिक निकाय नहीं है। प्रत्येक वर्ष में कम से कम दो बार इसकी बैठक होनी चाहिए, सही है। यह एक वैधानिक निकाय है, यह वैधानिक निकाय नहीं है। किस वर्ष लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी? तो 1977 में लोकसभा महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी, जो कि 19 थी, जबकि उन्नीस सौ बावन लोग बता रहे हैं इसका आंसर। उन्नीस सौ बावन में कुल बाईस, उन्नीस सौ बावन और उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में कुल 22 महिला सांसद थी, जब 1977 में कुल 19 थी। आईएमएफ के बारे में क्या सही है? और आईएमएफ का सिर्फ और सिर्फ यह है कि यह सिर्फ अपने सदस्य देशों को कर्ज देता है, बाकी किसी को कर्ज नहीं देता है, जितने उसके मेंबर कंट्री हैं। एक मूल्य, एक मुद्रा के मूल्य में वृद्धि दूसरी की तुलना में क्या है? तो उसके मूल्य, मुद्रा के मूल्य की वृद्धि ही होगी। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, क्योंकि एक कह रहा है एक मुद्रा या कोई करेंसी है उसके मूल्य में अगर वृद्धि होगी, जैसे अगर हम डॉलर को मान लें तो डॉलर के मूल्य में वृद्धि हो रही है, तो कह रहे दूसरी की तुलना में क्या होगा? तो ये हो सकता है कि दूसरे का क्या होगा, अगर ऐसा होता, यहाँ कह रहा है दूसरे की तुलना में, तो दूसरा अगर हम स्थिर माने तो किसी का मूल्य यानी डॉलर का मूल्य अगर बढ़ रहा, मान लीजिए हम रुपये को ले लें तो रुपया यानी सतहत्तर परसेंट उस पर है, और अगर डॉलर का मूल्य सतहत्तर से अठहत्तर हो गया तो उसके मूल्य, उस, उसका मूल्य वृद्धि हो रहा है, तो इस तरह से इसका आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? मुद्रा स्फीति उधार लेने वालों को लाभ पहुंचाती है, यानी जब इन्फ्लेशन होता है यानी महंगाई आती है तो जो उधार लेता है उसको लाभ पहुंचाती है। क्यों? कि जो पहले से उधार ले चुका है वह अपने निचले लेवल के करेंसी पे लेगा और आज उस करेंसी का अमूल्य वो ज़्यादा बेनिफिट में होगा।
यानी आज के दिन में अगर उसे लेना होता तो उसको ज़्यादा लेना होगा, क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, उसी सेम चीज़ को खरीदने के लिए उसको ज़्यादा लेना होगा, इसलिए वो पहले अगर उधार ले चुका है तो उसको वह लाभ में है। उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में निम्न में से क्या परिवर्तन हुआ है? तो इसमें उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में निम्न में से क्या परिवर्तन हुआ? तो एलपीजी के बाद एफडीआई का अंतःप्रवाह बढ़ा, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का अंतःप्रवाह बढ़ गया और विदेशी विनिमय कोष में वृद्धि हुई है। तो इसका आंसर दोनों हो जाएगा, बी और सी दोनों हुए हैं। इक्विटी शेयर्स यानी स्वीट इक्विटी शेयर्स क्या होते हैं? यह कंपनी के कर्मचारियों को आवंटित किए जाते हैं। थर्टी फिफ्थ, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन की शुरुआत में इसमें से किन वस्तुओं का उत्पादन बढ़ाने के लिए किया गया था? तो गेहूं, चावल और दाल, इसका उत्पादन बढ़ाने के लिए किया गया था। भारत में किस प्रकार की कर प्रणाली पाई जाती है? तो भारत में प्रगतिशील प्रकार की कर प्रणाली पाई जाती है, यानी टैक्स सिस्टम होता है। निम्न में से कौन सी योजना रोलिंग प्लान कही जाती है? तो जो पांचवी योजना है 1976 टू 79, 74 टू 79 जो था, इसको पांचवी योजना कही जाती है और इसको एक साल पहले ही सेवेंटी नाइन में ही इसको कैंसिल कर दी गई थी और उसके बाद एक साल की एक प्लान और लाई गई थी, इसी को रोलिंग प्लान कहा जाता है। कई लोग इसको छठवीं योजना कहते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इसका आंसर पांचवी योजना होगी। निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो N N P equal to G N P minus depreciation और N N P equal to G D P plus विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय माइनस डेप्रिसिएशन, ये दोनों सही है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में प्रतिपादित समावेशी विकास में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं था? तो इसका उत्तर है पूंजी बाजार को मजबूत बनाना। यह निश्चित रूप से 100% सही उत्तर है और इसका उत्तर बदलेगा नहीं। कुछ लोग लैंगिक असमानता को कम करना बता रहे हैं, लेकिन लैंगिक असमानता को कम करने में शामिल था। चालीसवां, विश्व व्यापार संगठन की निम्नलिखित में से सभी कारणों से कभी न कभी आलोचना की जाती है सिवाय इसके की। इसकी आलोचना की जाती है क्योंकि लोग कहते हैं कि जो व्यापार विवाद है इसको निपटाने का कोई तरीका नहीं है, ये भी सही है। यह बहुराष्ट्रीय निगमों की कठपुतली है, जितने डेवलप कंट्री हैं वो अपने हिसाब से इसको चलाते हैं। यह सदस्य देशों की संप्रभुता को कम करता है, कई बार कंट्रोल करता है ये और अपने हिसाब से रूल बनाता है। लेकिन जो डी है यह उत्पादों की गुणवत्ता के ऊपर स्वतंत्र व्यापार का समर्थन करता है, इस पर कोई आलोचना नहीं होती है क्योंकि क्वालिटी के बेस पे अपना फ्री ट्रेड करता है। यदि प्राथमिक घाटा शून्य है तब उधार की राशि होगी, इसका उत्तर होगा ब्याज भुगतान से अधिक। प्राथमिक घाटा वो होता है कि जो कि प्रीवियस ईयर यानी आज जो हम लोन ले रहे हैं उस पर जो ब्याज देना है वो तो देना ही देना है, इसके पहले वाले जो हमारा फाइनेंशियल ईयर था उस पर जो हमारा लोन लिया गया था उसका जो बकाया ब्याज है उसको हटाते हैं, उसी को प्राथमिक घाटा कहते हैं। अगर वो उसके पहले का हमारा सारा लोन चुकता है, उस पर ब्याज नहीं देना है, तो भी जो हम उधार की राशि लेते हैं तो उधार की राशि हमेशा से ब्याज के भुगतान से अधिक होगा। कई बार ऐसा होता है जो हम लेते हैं उससे ब्याज ज़्यादा होता है। ब्याज कब ज़्यादा होता है? जब पहले का ऑलरेडी ब्याज हमें देना है और इस बार भी ब्याज देना है तो वो ब्याज ज़्यादा हो जाता है जो हम उधार लेते हैं। इस तरह से ब्याज भुगतान से अधिक हो जाता है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के एचडीआर यानी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में लिंग असमानता सूचकांक की शुरुआत ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2010 से शुरू की गई थी। और यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट 2022 में भारत का जो रैंक है वह 131 है। निम्न में से किस वर्ष एमएसएमई के आद्यतन वर्गीकरण किया गया था? तो इस बार जो क्लासिफिकेशन एमएसएमई का है उसको बदला गया है, वह 2020 में चेंज किया गया है। गिल्ट एज सिक्योरिटी किसको कहते हैं? तो सरकारी प्रतिभूतियां जो हैं, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो होती हैं, उनको गिल्ट एज सिक्योरिटी कहा जाता है। बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण MIGA जो है वह विश्व बैंक से रिलेटेड है। वस्तु एवं सेवा कर के द्वारा यानी जीएसटी के द्वारा निम्न में से किस कर को समाप्त कर दिया गया है? तो वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स जो होता है मूल्य संवर्धित कर को समाप्त कर दिया गया है। निम्न में से कौन सा प्रतिष्ठान उत्तराखंड में नहीं है? तो एच ए एल जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड उत्तराखंड में उपस्थित नहीं है, यानी स्थित नहीं है। फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का उदाहरण नहीं है? तो अगर विदेश में कोई फार्मा कंपनी है वह बांड या स्टॉक बेचती है तो यह इन्वेस्टमेंट नहीं है, जबकि वहां से पैसा निकाल रही है वो। उत्तराखंड में कितने पर्वतीय जिलों में 2020-21 में चाय विकास कार्यक्रम का संचालन किया गया है? तो 9 जिले ऐसे हैं पर्वतीय जिसमें चाय विकास कार्यक्रम का संचालन 2020-21 में किया गया है। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से किस प्रकार के बैंकों की संख्या 2020-21 में न्यूनतम थी? तो इसका उत्तर है जिला सहकारी बैंक। जिला सहकारी बैंक यह न्यूनतम थे। फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन यानी बावनवा क्वेश्चन है, आनुवांशिकी विज्ञान यानी जेनेटिक्स के फादर ग्रेगर जॉन मेंडल को माना, माना जाता है। रामसर स्थल क्या है? यह अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियां यानी वेटलैंड साइट है। वर्ष 2021 में केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार बेंजामिन लिस्ट व डेमिन, डेविड मैकमिलन को दिया गया है। 2021 के लिए में 26वां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 ये ग्लासगो में हुआ था। और W W F world wide for nature जो है इसका जो प्रतीक चिन्ह है यह है गेंट पांडा या महाकाय पांडा इसको कहते हैं। भारत गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार या भारत रत्न, दूसरे नंबर पे पद्म विभूषण आता है, तीसरे पे पद्म भूषण और चौथे पे पद्मश्री आता है।
सुदूर संवेदन तकनीक यानी जो डिस्टेंस रिमोट सेंसिंग जो होता है वह विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है। झूम एक प्रकार की खेती है जहाँ की जंगलों को काट दिया जाता है, काट के उसको जला दिया जाता है, फिर वहां पे खेती की जाती है। जिस पदार्थ में बड़ी संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और कम प्रतिरोध दर्शाता है तो ऑब्वियस सी बात है यह चालक होता है। चालक और अर्धचालक में अंतर क्या है? अर्धचालक जो होता है यह लेस कंडक्टर होता है, इसको जब हम टेम्परेचर देते हैं या फिर कोई अलग से ऊर्जा देते हैं तब यह चालक के रूप में परिवर्तित हो जाता है। उत्तराखंड में वैट 2005 में प्रारंभ किया गया था और केचुआ को भूमि का कृषक या जोतने वाला कहा जाता है। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है। पशुओं को कृत्रिम गर्भाधान में प्रयुक्त शुक्राणुओं को लिक्विड नाइट्रोजन में रखा जाता है। निम्न में से किस रासायनिक ग्रुप से सेलुलोज संबंधित है? सेलुलोज एक पॉलीमर है जो कि शर्करा यानी शुगर से है, इसको कार्बोहाइड्रेट कहते हैं, पॉलीकार्बोहाइड्रेट कहते हैं जो सेलुलोज होता है। आनुवांशिक अभियांत्रिकी प्रयोगों में अत्यंत उपयोगी दो जीवाणु यानी दो बैक्टीरिया हैं, एस्चेरिचिया कोलाई और एग्रोबैक्टीरियम। यह बायोटेक्नोलॉजी में हर जगह यूज किए जाते हैं। दो जैविक समुदाय के मध्य का संक्रमण क्षेत्र जो होता है यह इकोटोन कहलाता है। यदि कोई एक इनपुट हाई या मतलब एक है यानी उस पर इनपुट दिया जा रहा है तथा आउटपुट भी हाई है और उस पर आउटपुट आ रहा है तो इस गेट को हम आर गेट कहते हैं। आर गेट में होता क्या है, या जब हम जीरो इनपुट देंगे तो जीरो इनपुट आएगा, जब हम एक इनपुट देंगे तो एक इनपुट आएगा, जब हम एक एक यानी दोनों टर्मिनल से एक एक दोनों देंगे तो भी हमारा एक रिजल्ट आएगा। इस तरह से आर गेट है। दिए गए लॉजिक सर्किट का आउटपुट सी क्या होगा, तो सी मेरे हिसाब से इसका उत्तर तो जीरो होना चाहिए क्योंकि ये एंड गेट दिया गया है, या सॉरी ये नंद गेट है, तो नंद गेट में जीरो होना चाहिए, लेकिन इसका उत्तर मुझे सही से पता नहीं है इसलिए मैं इसका उत्तर बता नहीं सकता हूँ। O S I reference model किस लेयर पर आईपी एड्रेस का प्रयोग होता है, तो नेटवर्क लेयर पर आईपी का एड्रेस का प्रयोग होता है। निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम में प्राथमिक मेमोरी है, तो रैम जो होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी यह प्राथमिक मेमोरी है, और जो बाकी स्टोरेज है हार्ड डिस्क है, इन सबको हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं। सीपीयू यानी में जो कंट्रोल यूनिट होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का जो कंट्रोल यूनिट है वह क्या करता है, यह जो प्रोग्राम है उसको डिकोड करके डायरेक्ट डायरेक्शन देता है। प्रकाश की गति मैक्सिमम निर्वात में होती है, वैक्यूम में प्रकाश की गति सबसे ज़्यादा होती है, वायु में उससे कम और जल में उससे कम हो जाती है, यानी किसी मीडियम में जाने पर प्रकाश की जो चाल होती है वो कम हो जाती है। उत्तराखंड में किस स्थान पर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने एक डॉपलर वेदर रडार को स्थापित किया है, तो यह है मुक्तेश्वर। भारत में वन वन अनुसंधान संस्थान जो कि देहरादून में स्थित है, इसकी स्थापना 1906 में हुई थी। केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य को किस जंतु के संरक्षण के लिए स्थापित किया गया है, तो यह है हिमालयी कस्तूरी मृग।
निम्न में से कौन सा उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है? तो बुरांस जो है वह उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है। निम्नलिखित में से किसे नोबेल का शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो मारिया रेसा व दिमित्री मुरातोव को नोबेल पीस प्राइज 2021 दिया गया। अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला प्रियंका मोहिते हैं। स्वर्गीय लता मंगेशकर को भारत का सर्वोच्च रत्न पुरस्कार यानी भारत रत्न पुरस्कार 2001 में दिया गया था, जब अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट थी। मिताली एक्सप्रेस एक नई यात्री रेल है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया, ढाका से न्यू जलपाईगुड़ी को जोड़ती है। मिताली एक्सप्रेस, मिताली राज के नाम पर। The world beneath his feet Pullela Gopichand की यह जीवनी है। और राइटिंग विद फायर एक ऐसी भारतीय डॉक्यूमेंट्री है जो कि ऑस्कर 2022 के लिए नामांकित किया गया था, लेकिन कोई अवार्ड जीतने में यह असफल रही है अभी तक। किस भारतीय राज्य ने जनवरी 2022 में छात्र स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी SSIP 2.0 की शुरुआत की है? तो गुजरात ऐसा स्टेट है कि जिसने छात्र स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी शुरू की है। तो उत्तराखंड में मैती आंदोलन का जनक कल्याण सिंह रावत हैं और विश्व रैपिड शतरंज 2021 नोदिरबेक अब्दुल सत्तरोव ने जीता है। विश्व ओजोन दिवस प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को मनाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अट्ठासीवां क्वेश्चन, निम्नलिखित समाचार पत्रों में किसने प्रतिष्ठित लोक सेवा श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता है? तो the New York Times Pulitzer पुरस्कार जीता हुआ। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो बजरंग पुनिया को रजत पदक नहीं, यह कांस्य पदक मिला हुआ था, जबकि मीराबाई चानू को रजत पदक, नीरज चोपड़ा को स्वर्ण पदक जो कि भाला फेंक में मिला हुआ था। भारत में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की स्थापना उत्तर प्रदेश के मेरठ में की जा रही है। दिसंबर 2020 में गृह मंत्रालय ने सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम यानी अफस्पा उन्नीस सौ अट्ठावन के अंतर्गत निम्न में से किस राज्य में छह महीने के लिए अशांत घोषित कर दिया? तो यह नागालैंड, लेकिन अब इस क्षेत्र को थोड़ा कम किया गया अभी हाल ही में एक दो दिन पहले। निम्न में से भारत के किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में निजी क्षेत्र की सहभागिता के साथ एयरपोर्ट की तरह आधुनिक सुविधाओं वाला बनाया गया है? तो यह रानी कमलापति स्टेशन भोपाल। जंगली हाथियों को रेलवे ट्रैक से दूर रखने के लिए पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के द्वारा अपनाई गई अनूठी रणनीति का नाम है प्लान बी। यह असम में लागू की गई है। नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने एशिया के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का शिलान्यास कहाँ किया है? तो यह है जेवर हवाई अड्डा जो कि नोएडा में है, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला प्रत्येक वर्ष पश्चिम बंगाल में आयोजित होता है और निम्न में से जो द पावर ऑफ डॉग है उसको सर्वश्रेष्ठ मूवी ड्रामा के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 मिला हुआ है।
कुछ लोग इसका आंसर किंग रिचर्ड बता रहे हैं जो कि गलत है। और सुमेल, सुमेलित करना है जो नृत्य है किस राज्य का, भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का और मोहिनीअट्टम केरल से है। कथक यूपी से रिलेटेड है, तो इस तरह से इसका उत्तर सी हो जाएगा। विश्व की श्रेष्ठ शीर्ष सूचना प्रौद्योगिकी यानी IT company और उनके सीईओ को मिलाना है तो गूगल के सुंदर पिचाई जो भारतीय मूल के हैं, माइक्रोसॉफ्ट जो सत्या नडेला जो भारतीय मूल के हैं, ट्विटर पराग अग्रवाल और एडोब के शांतनु नारायण। इसका उत्तर हो जाएगा बी। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जैन परिषद का आयोजन हुआ था? तो पाटलिपुत्र में सर्वप्रथम जैन परिषद का आयोजन हुआ था। निम्नलिखित में से किस नाटक की रचना हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी? तो हर्षवर्धन के द्वारा यानी वर्धन वंश के राजा थे ये, प्रियदर्शिका इन्होंने की थी। हर्षचरित बाणभट्ट ने की थी। इसका उत्तर कई लोगों ने हर्षचरित मारा होगा हर्ष के नाम पर। निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है? तो काकतीय वंश जो है वह महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है। लीलावती का लेखक भास्कर द्वितीय था और यह एक गणितज्ञ थे। वह धार्मिक पुस्तक जिसमें कृषि कर्म की आठ विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन मिलता है, यह किससे रिलेटेड है? तो इसका उत्तर मुझे नहीं मिला है और मुझे पता भी नहीं है। तो इसका उत्तर अगर आपको मिलेगा तो आप कमेंट में निश्चित रूप से बताइएगा। अगर मुझे मिलेगा तो मैं इसको पिन मैसेज कर दूंगा। शक क्षत्रप काल में सोने चांदी के सिक्कों का अनुपात क्या था? तो यह था D one is to ten, Satavahana वंश से रिलेटेड था ये। गधैया एक सिक्का था और उदयंजीरल चेर वंश से संबंधित था। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराया? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण देव प्रथम ने कराया था। मौर्य काल में प्रणयम आपातकालीन कर था। यहाँ प्रणयम से, प्रणय से अगर अर्थ देखा जाए तो प्रेम निकल के आ रहा है, प्रेम विवाह, लेकिन नहीं, यह एक इमरजेंसी टैक्स था प्रणयम। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को हराया था? इसका उत्तर है बी, गोविंद तृतीय ने प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को हराया था। हजार दिनारी के नाम से मलिक काफूर को जाना जाता है और इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी अली मर्दान नहीं था। बाकी ताजुद्दीन यल्दज या नसरुद्दीन कुबाचा और मलिक अल्तु, अल्तुनिया यह इल्तुतमिश के प्रतिद्वंदी थे। ऋग्वेद के सर्वाधिक मंत्र किस देवता को समर्पित हैं? तो यह इंद्र देवता को समर्पित हैं सबसे ज्यादा। निम्नलिखित में से किसने खजाइन उल फतूह नामक पुस्तक की रचना की? तो अमीर खुसरो ने खजाइन उल फतूह नामक पुस्तक की रचना की है। निम्नलिखित में से कौन नूरजहां जुंता का सदस्य नहीं था? तो खुर्रम नूरजहां जुंता का सदस्य नहीं था। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो सर जॉन साइमन, यानी ये साइमन कमीशन के साथ आए हुए थे, जबकि पैथिक लॉरेंस, एबी अलेक्जेंडर और स्टैफोर्ड क्रिप्स, ये क्रिप्स मिशन यानी जो कैबिनेट मिशन आया हुआ था, ये स्टैफोर्ड क्रिप्स इसके अध्यक्ष थे, ये कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण यानी फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन लॉर्ड मेयो ने शुरू किया हुआ था। और गंगाराम तथा खीमदेव नामक दो भाई किस आंदोलन के दौरान शहीद हुए थे? तो यह भारत छोड़ो आंदोलन जो था उसमें गंगाराम तथा खीमदेव नामक दो भाई शहीद हो गए थे।
राजा राममोहन राय ने अपनी प्रसिद्ध कृति गिफ्ट टू मोनोथीस्ट फारसी भाषा में लिखी थी। उन्नीस सौ उनतीस में महात्मा गांधी ने कौसानी नामक स्थान पर अपना अनासक्ति योग का अनुवाद पूरा किया था और भारतीय संघ में विलय के समय टिहरी राज का राजा मानवेंद्र शाह था। टिहरी रियासत के प्रथम नरेश सुदर्शन शाह थे और कालू महरा जो कि काफी फेमस व्यक्ति था, यह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से रिलेटेड था। एक सौ तेईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मध्यकालीन ग्रंथों में से कौन उत्तराखंड के इतिहास का स्रोत नहीं है? तो बाबरनामा उत्तराखंड के इतिहास का स्रोत नहीं है, जबकि तारीख है बदायूनी, शाह शाहजहांनामा, जहांगीरनामा इसमें उत्तराखंड का स्रोत दिया गया है। विषुवत रेखा में निम्न में से किस देश से नहीं गुजरती? तो मैक्सिको से विषुवत रेखा नहीं गुजरती है, यह केन्या से, इंडोनेशिया से, ब्राजील से इक्वेटर गुजरती है। विजयनगर काल में दक्षिण भारत की किस नृत्य परंपरा का पहली बार विकास हुआ? तो विजयनगर काल में यक्षगान का पहली बार विकास हुआ था। संसार की सबसे लंबी धरातली पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत है, जो कि उत्तर से दक्षिण है, जबकि अगर पूछा जाए कि जो पूरब से पश्चिम पश्चिम अगर सबसे लंबी धरातली पर्वत श्रृंखला कौन है, तो यह हिमालय पर्वत, जो कि 2500 किलोमीटर थी और यह लगभग 7000 किलोमीटर लंबी है। जहां पूर्वी घाटी और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो नीलगिरी पहाड़ी, नीलगिरी की गांठ बनती है। और एक सौ अट्ठाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित नहीं होती है? तो यह है बेंगुएला धारा। गल्फ स्ट्रीम, नॉर्वेजियन और फ्लोरिडा धारा ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होती है, जबकि बेंगुएला नहीं। बे-, बेंगुएला जो है ये प्रशांत महासागर में ब्राजील के किनारे पे होती है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप न्यू गिनी है। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? फॉन आल्पस पर्वत से बहती है, मिस्ट्रल राइन घाटी से, खमसिन मिस्र में और बोरा साइबेरिया से रिलेटेड नहीं है। निम्नलिखित में से कौन विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है? तो अमेजन विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है और विश्व की सबसे बड़ी नदी है। विश्व की पहली सबसे लंबी नदी नील नदी है। निम्नलिखित में से कौन काया कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? तो जो डोलोमाइट होता है यह कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है, यह एक मिनरल्स होता है, जबकि क्वार्टजाइट, मार्बल और नीस ये सब कायांतरित चट्टान के उदाहरण हैं। कौन सा पठार अरावली एवं विंध्य श्रेणियों के मध्य स्थित है, स्थित है? तो अरावली और विंध्य श्रेणी के मध्य मालवा का पठार स्थित है। निम्न में से किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो सबसे आसान क्वेश्चन, क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। निम्न में से कौन सी नदी सतलुज नदी की सहायक नदी नहीं है? तो रावी नदी सतलुज की सहायक नदी नहीं है।
निम्न से किसने कहा था वनस्पति जलवायु का सही मापदंड है? तो कोपन, यह यूपी पीसीएस दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है, सत्रह अठारह में आया हुआ है ये। कोपेन ने कहा था वनस्पति जलवायु का सही मापदंड है। निम्न, निम्नांकित में से कौन सी परत सममंडल में सम्मिलित नहीं है? तो आयन मंडल जो होता है, यह आयन मंडल या एक्सोस्फीयर को कहते हैं, यह सममंडल में सम्मिलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा देश अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? तो गुयाना या फ्रेंच कोरू, यह अमेरिका में है न कि अफ्रीका में है, जबकि गैबन, गिनी और गिनी बिसाऊ यह अफ्रीका में होता है। भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहा जाता है, जमशेदपुर झारखंड में पाया जाता है। माता टीलाबाद बेतवा नदी पर स्थित है। एच वी जे प्राकृतिक गैस पाइपलाइन निम्न से कौन सा गैस पंपिंग स्टेशन नहीं रखता है? तो गुना जो है इस पे यह पंपिंग स्टेशन नहीं है, जबकि आंवला और यह बबराला इस पे एच वी जे पे पाया जाता है। एक सौ बयालीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2011 में सबसे अधिक लिंगानुपात रखता है? यह बार बार पूछा गया क्वेश्चन है और कई बार कई सारे, तो तमिलनाडु ऐसा राज्य है। निम्न में से कौन सा द्वीप लक्का द्वीप द्वीप समूहों का अंग नहीं है? तो तिलंगचोंग जो है वो लक्का द्वीप समूहों का अंग नहीं है। कोपेन ने भारत के विशाल मैदान की जलवायु के लिए सी डब्ल्यू जी का प्रयोग किया था, यह bpsc का क्वेश्चन है। उत्तराखंड के कितने जनपद अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जुड़े हुए हैं? तो कम से कम पांच जनपद ऐसे हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हुए हैं, और अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सी? ये नेपाल से जुड़ा हुआ है और कुछ चाइना से जुड़ा हुआ है। एक सौ छियालीसवां क्वेश्चन, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य के किन जनपदों में 2001 से 2011 के दौरान नेगेटिव जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई? तो यह पौड़ी गढ़वाल और अल्मोड़ा में। गोविंद राष्ट्रीय पार्क यानी गोविंद नेशनल पार्क जो है वह भागीरथी नदी के उद्गम क्षेत्र के पास में है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सिडकुल से संबंधित नहीं है? तो रुड़की सिडकुल से संबंधित नहीं है। खैर किस प्रकार के वन में पाया जाता है? तो खैरा उपोष्ण कटिबंधीय वनों में पाया जाता है, सब ट्रॉपिकल रीजन में। और कोडरमा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? कोडरमा अभ्रक का मेन जगह है और यह भी bpsc का क्वेश्चन है। तो यह रहे 150 क्वेश्चन, जिसमें से लगभग 35 क्वेश्चन, 35 से 36 क्वेश्चन जो कि यू उत्तराखंड स्पेशल से आए हुए हैं। करंट अफेयर्स का अच्छा खासा वेटेज है, तो जो करंट अफेयर्स और उत्तराखंड स्पेशल पढ़ा हुआ था उसका आसानी से हो जाएगा। और पेपर यह मेरे हिसाब से मॉडरेट है, आसान भी नहीं कह सकते और बहुत टफ तो नहीं ही है। तो इसमें मेरे हिसाब से कट ऑफ I think जो पिछली बार जा रहा था उसी के आसपास होगा। अब मैं कट ऑफ पे अभी बता नहीं सकता हूं जब तक कि पूरा एनालिसिस न कर लूं। तो ये रहे आज ukpsc का क्वेश्चन। इसके बाद के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।